Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे chapter number 18 Indian scientist biography and achievements, इसका लेक्चर नंबर 2। हम पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ की साइंस राजस्थान बोर्ड वाली, और इसमें आज का टॉपिक है हमारा महर्षि Sushruta. ठीक है, तो ये महर्षि Sushruta हैं। हालांकि ये इनकी एक्चुअल, ओरिजिनल पिक्चर नहीं है, मगर आपको पता है इनका जो जन्म हुआ था आज से लगभग ढाई हज़ार साल पहले, two thousand five hundred years ago इनका क्या हुआ था, लगभग लगभग इनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो उस समय तो इतने फोटोग्राफ चलते नहीं थे, मगर फिर भी मतलब एक इनकी प्रतिमा बना रखी है, ये इनकी प्रतिमा बनी हुई है और ये बुक में हमारी में पिक्चर दे रखी है। तो महर्षि Sushruta ये भारत के बहुत ही महान साइंटिस्ट रहे हैं, या फिर हम पहले के टाइम पे तो आपको पता है जो हमारे ऋषि मुनि होते थे वही साइंटिस्ट हुआ करते थे। आज की डेट में जो साइंटिस्ट होते हैं सूट वूट वाले ऐसे नहीं होते थे, पहले जो हमारे महर्षि होते थे, ऋषि मुनि होते थे, वही साइंटिस्ट हुआ करते थे। ठीक है, तो महर्षि Sushruta, इनको सबसे पहली बात तो ये कि इनको जाना किस लिए जाता है, इनको जाना जाता है प्लास्टिक सर्जरी के लिए। ठीक है, तो ये वर्ल्ड के फर्स्ट सर्जन माने जाते हैं। ये सर्जरी के बारे में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में जो नॉलेज थी, सबसे पहले जो नॉलेज थी वो भारतीयों के पास थी, और भारतीयों में भी सर्जरी के फील्ड में नाम रोशन करने वाले थे हमारे महर्षि Sushruta. तो इन्हीं के बारे में हम शुरुआत करेंगे, महर्षि Sushruta जी के बारे में। यहाँ पर देखो ये प्रतिमा लगी हुई है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है जूम करके दिखा रहा हूँ कि Maharshi Sushruta, the author of the best and outstanding commentary on medical science of surgery, Sushruta Samhita is considered to be founding father of this important branch. मतलब ये कह रहे हैं कि जो महर्षि Sushruta है, इन्होंने एक बुक लिखी थी बहुत ही शानदार। कौन सी बुक लिखी थी? Sushruta संहिता। और Sushruta संहिता जो बुक लिखी थी ये किस पर लिखी थी? ये लिखी थी शल्य चिकित्सा चिकित्सा पर। शल्य चिकित्सा का मतलब है प्लास्टिक सर्जरी पर इन्होंने बुक लिखी थी। और प्लास्टिक सर्जरी जो साइंस है ब्रांच की, इनके जो फाउंडिंग फादर है वो कौन है? महर्षि Sushruta हैं। ठीक है, और the definition of completely healthy person given by him is universally accepted. ये वही हैं जिन्होंने सबसे कि हेल्दी मनुष्य क्या होता है, हेल्दी पुरुष क्या होता है, हेल्दी व्यक्ति की जो डेफिनेशन है वो देने वाले कौन थे? महर्षि Sushruta ही थे। ठीक है, तो इनका जन्म अब बुक के हिसाब से हम देखते हैं क्या क्या रखा है। इनका जन्म हुआ था सिक्स हंड्रेड बीसी में, मतलब आज से दो हज़ार बीस में ऐड कर दो सिक्स हंड्रेड कितना हो जाएगा, दो हज़ार छः सौ बीस, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, लगभग लगभग मतलब ढाई हज़ार साल से ऊपर पहले, मतलब साल से ऊपर इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। तो सिक्स हंड्रेड बीसी में इनका जन्म हुआ था, और आज से कितनी साल पहले हुआ ये निकालना है तो आप दो हज़ार बीस में क्या कर दो, ऐड कर दो तो पता चल जाएगा। ठीक है, तो लगभग ढाई हज़ार साल पहले इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। He was the descendant of Vishwamitra. तो विश्वामित्र जो ऋषि थे उनका, उनके इनको क्या माना जाता है, वंशज माना जाता है। जो विश्वामित्र ऋषि थे उनके वंशज वंशज माना जाता है, या ये उनके वंशज थे। कौन थे वंशज? Sushruta. किसके वंशज थे? विश्वामित्र जी के, मतलब क्या थे ये, वंशज थे। He got the his basic training in medicine at ashram of Dhanvantari. Dhanvantari के आश्रम में, ध्यान देना, आयुर्वेद के फादर बोला जाता है धन्वंतरी को।
तो आज धन्वंतरी जी के आश्रम में इन्होंने क्या ली थी, मेडिकल साइंस की बेसिक ट्रेनिंग इन्होंने प्राप्त की थी। Sushruta was the pioneer to give knowledge of surgery to the world. मतलब पायोनीर का मतलब है अग्रणी, जो सबसे आगे हो। तो विश्व को सर्जरी की नॉलेज देने वाले कौन थे? Sushruta Sushruta ही थे। तो विश्व में जो मतलब प्लास्टिक सर्जरी के बारे में, सर्जरी के बारे में जो नॉलेज दी विश्व को, वो किसने दी थी? महर्षि Sushruta जी ने ही दी थी। He was the first person who defined the process of surgery. ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सर्जरी के प्रोसेस को डिफाइन किया कि कैसे सर्जरी की जाती है, सर्जरी का क्या प्रोसीजर होता है, ठीक है। अब इनके द्वारा, महर्षि Sushruta जी के द्वारा एक बुक लिखी गई थी सर्जरी के बारे में, जिसका नाम था Sushruta संहिता। तो एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है कि which book was written by Maharshi Sushruta, तो आपको बताना है Sushruta संहिता। और ये जो बुक है, ध्यान देना, Sushruta के द्वारा लिखी गई थी। It describes about all surgical procedures, जितने भी सर्जिकल प्रोसीजर्स हैं उनके बारे में इसमें डिटेल्स में लिखा हुआ है। बहुत बड़ी बुक है, कई सारे इसमें चैप्टर्स हैं। The language of this book is Sanskrit. इस बुक की जो लैंग्वेज है वो कौन सी है? वो संस्कृत भाषा है, ठीक है। तो ध्यान रखना, Sushruta संहिता जो बुक है वो संस्कृत भाषा में लिखी हुई है और इस पर क्वेश्चन भी आ चुका है कि Sushruta संहिता किस भाषा में लिखी हुई है, किस लैंग्वेज में लिखी हुई है, तो आपको बताना है संस्कृत भाषा में लिखी हुई है। Sushruta proposed about deficiency syndrome, इन्होंने डेफिशिएंसी सिंड्रोम के बारे में भी बताया था। And he also practiced heating the surgical instrument before surgery in order to properly sterilize the instrument. ये क्या करते थे पहले, जब, जब भी कोई सर्जरी करते थे तो सर्जरी करने से पहले जितने भी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट हुआ करते थे उनको हीट करते थे। हीट करने से क्या होता है, जो इंस्ट्रूमेंट्स पर जो बैक्टीरिया बैक्टीरिया होते हैं वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। तो इंस्ट्रूमेंट को हीट करना और बैक्टीरिया को किल करना क्या कहलाता है, स्टरलाइज। उसको हम क्या बोलते हैं, स्टरलाइज बोलते हैं। जैसे आज की डेट में बोलते हैं सैनिटाइजेशन कर, कर सैनिटाइजेशन। तो ऐसे ही इंस्ट्रूमेंट को सैनिटाइज कैसे करते थे, हीट करके करते थे, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है। अच्छा, Sushruta used non poisonous leeches to speed up clotting of blood. अब ब्लड क्लॉटिंग का मतलब क्या है, आपको पता है कई बार हमारे बॉडी में चोट लग जाती है, शरीर में चोट लग जाती है तो खून निकलने लग जाता है, कई बार खून रुकता नहीं है। तो ये क्या करते थे, नॉन पॉइजनस लीचेज, ये जो दिखा रखा है कीड़ा सा, ये क्या है, लीच है। तो जो जहरीली लीच नहीं होती थी, नॉन पॉइजनस की बात करें तो ये नॉन पॉइजनस लीचेज का इस्तेमाल करते थे किसको, ब्लड की क्लॉटिंग को बढ़ाने के लिए, ताकि जल्दी से जल्दी ब्लड की क्लॉटिंग हो सके, जल्दी से जल्दी ब्लड का फ्लो होना रुक सके, जल्दी से जल्दी रक्त का थक्का, आ, हो सके। उसके लिए क्या यूज करते थे, non poisonous leeches. Many books mention plastic surgery of nose, ear, lips by Sushruta, ठीक है। कई बुक जो हैं वो बताती हैं कि नोज की प्लास्टिक सर्जरी कैसी होती है, कान की कैसी होती है, लिप्स की कैसी होती है, जो मतलब किसने लिखी थी, ये नॉलेज किसने दी थी, Sushruta ने दी थी।
Sushruta is known as father of plastic surgery, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में आ सकता है कि who is known as father of plastic surgery, तो आपको बताना है Maharshi Sushruta father of plastic surgery माने जाते हैं। Sushruta mention 101 instrument of the plastic for the plastic surgery. इन्होंने 101 इंस्ट्रूमेंट अपनी जो बुक है Sushruta संहिता उसमें 101 सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में मेंशन कर रखा है। बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं सर्जरी में, तो यहाँ पे कुछ दे रखे हैं, आ, ये इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं, बुक का एक पेज है ये। तो इन्होंने 101 इंस्ट्रूमेंट को मेंशन किया है जो प्लास्टिक सर्जरी में काम आते हैं। Sushruta is regarded as the famous surgeon of ancient time, तो इनको एंशिएंट टाइम का फेमस सर्जन माना जाता है। एंशिएंट मतलब प्राचीन काल का, हजारों साल पहले प्लास्टिक सर्जरी की शुरुआत किसने की थी? महर्षि Sushruta ने की थी। तो जब वर्ल्ड में ये सारी चीज़ें चल भी नहीं रही थी उस समय भारत मतलब इतना आगे था साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कि हमारे यहाँ पे प्लास्टिक सर्जरी भी हो जाती थी। सोचो आप इमेजिन करके देखो, ढाई हज़ार साल पहले जब कोई लाइट नहीं हुआ करती थी, कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी, मॉडर्न मशीन्स नहीं हुआ करती थी, उस समय पर प्लास्टिक सर्जरी करना सपोज करो कितना डिफिकल्ट होगा, और कोई फैसिलिटीज नहीं हुआ करती थी पहले के टाइम पर, बिल्कुल नॉर्मल कंडीशंस में सर्जरी तो बहुत बड़ी बात है। इसीलिए तो हम अपने इंडिया को क्या बोलते हैं, विश्व गुरु बोलते हैं, वर्ल्ड टीचर बोलते हैं, ऐसे ही नहीं बोलते इस, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक से एक महान साइंटिस्टों ने यहाँ पर क्या लिया, जन्म लिया, एक से एक महान ऋषियों ने यहाँ पर जन्म लिया है और वर्ल्ड को बहुत सारी चीज़ें हमने दी हैं। तो कंक्लूजन ये है कि India was far ahead of other countries in medical science. मतलब एंशिएंट टाइम की बात करें कि हमारा जो भारत देश था बाकी देशों से बहुत ज़्यादा आगे था किसमें, मेडिकल साइंस में। Sushruta ग्रंथ was translated in many languages and is very famous. Sushruta Samhita जो ग्रंथ है उसको कई सारी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया गया है और बहुत ही फेमस है मेडिकल साइंस में। And Sushruta is the one of the greatest greatest surgeon, और Sushruta जो हैं वो बहुत ही महान सर्जन हुए हैं, ठीक है। तो ये है महर्षि Sushruta जी के बारे में। हमारी ऐप आ चुकी है, ऐप का नाम है Lucky Education ऐप, तो आप इसको playstore से डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करके यहाँ पर बहुत सारे smart courses हमने लॉन्च कर दिए हैं, उनको आप बहुत ही effective price, cheap price, affordable quality, affordable price पर आप मतलब इनको परचेज कर सकते हो और बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको यहाँ पर मिलेगी, कंप्लीट कोर्स मिलेगा। साथ के साथ में हमारी टेलीग्राम चैनल है Lucky Education, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। सो तब तक के लिए thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।